चेहरे पर होने वाली झाइयाँ, Hyperpigmentation, Melasma, पिंपल्स के निशान या काले दाग धब्बे, इन सभी चीज़ों का परमानेंट और बेहतरीन सोल्यूशन जो कि है ये फेस पैक।
इस Remedy का जादुई रिजल्ट आपको मिलने वाला है। तो फटाफट से देख लेते हैं कि इस Remedy को कैसे बनाया जाता है, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। दोस्तों, आपको सबसे पहले इस Remedy का जो हीरो इंग्रेडिएंट है ना, आपको लेना है कैरेट यानी कि गाजर। गाजर को आपको ना ग्रेट कर लेना है, ग्रेट करके इसको स्क्वीज करके इसका जूस निकाल देना है। ज़्यादा नहीं, केवल दो चम्मच जूस की हमें ज़रूरत लगने वाली है इस Remedy को बनाने के लिए। तो ये पूरा गाजर तो हमें नहीं लगने वाला है, थोड़ा सा ही गाजर को ग्रेट करके इसका जूस निकाल देंगे। दोस्तों, गाजर में एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, साथ ही साथ ये एंटी एजिंग भी होता है। समय से पहले आपके चेहरे पर फाइन लाइंस, रिंकल्स आने से रोकता है, लंबे समय तक आपकी स्किन को यंग बनाए रखता है। बस इतनी ही जूस की हमें ज़रूरत थी, कम से कम दो चम्मच। जो अगली चीज़ आपको इसमें डालनी है वो है टमाटर। टमाटर भी थोड़ा सा ही हमें लगने वाला है, कम से कम एक चम्मच जूस निकल जाए इसमें से, उतना ही हमें लगने वाला है। बाकी का जो टमाटर है सब्जी वगैरह में आप यूज़ कर लीजिए। जो अगली चीज़ आपको इसमें डालनी है वो है एक चम्मच बेसन और एक चम्मच आटा। जो वीट फ्लोर जो हम रोटी वगैरह बनाने के लिए यूज़ करते हैं ना, वो आपको यहाँ पर एक चम्मच लेना है। आखिरी में आपको इसमें मिलाना है ओट्स पाउडर। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको मिला लेते हैं बहुत ही बेहतरीन आपको रिजल्ट मिलता है दोस्तों। अगर आपके पास इसका पाउडर नहीं है, जो कि मार्केट में आपको मिल जाता है रेडीमेड या ऑनलाइन भी आपको मिल जाता है, अगर आपके पास नॉर्मल ओट्स है तो उसको भी ग्राइंड करके उसको छान के उसका पाउडर, जो फाइन पाउडर सा आता है ना, वो आपको निकाल लेना है। बस देखिए मिक्स कर लीजिए अच्छे से, और बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए होगी। इस पैक को ना ज़्यादा पतला करना है ना ज़्यादा गाढ़ा करना है। ये देखिए परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला पैक बन करके हो गया है बिल्कुल तैयार। अब इसको लगाना कैसे, कब है, सारी डिटेल्स आगे देखेंगे, एंड में रिजल्ट भी बताऊंगी, तो वीडियो के अंत तक के ज़रूर बने रहिएगा। दोस्तों, इस पैक को ना हमेशा आपको फ्रेश बनाकर ही लगाना है। अब इसको लगाकर केवल रखना नहीं, हल्के हाथों से आपको मसाज भी करना है। ध्यान रखिएगा, इस पैक को लगाने से पहले आपको अपने फेस को ना अच्छे से क्लीन कर लेना है। कोई मेकअप या धूल मिट्टी पसीना आपके चेहरे पर नहीं होना चाहिए। दो से तीन मिनट अच्छे से आप मसाज कीजिए, उसके बाद इस पैक को लगे रहने दीजिए पाँच से सात मिनट तक अपने चेहरे पर, और उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए। ये पैक आपके चेहरे की रंगत को निखारने में आपकी मदद करता है, आपके चेहरे को, आपकी स्किन को ब्राइटन अप करता है। और इस मास्क के इतने ज़्यादा बेनिफिट है आपके स्किन के लिए दोस्तों, अगर मैं बताने जाऊँ तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा और आप लोग बोर हो जाएंगे। इसलिए मैं कहती हूँ कि आप खुद इसे ट्राई नहीं करेंगे जब तक आपको नहीं समझेगा कि इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। आप करके देखिए और फिर आप मुझे कॉमेंट करके बताएंगे कि आपको ये जो Remedy है वो कैसी लगी। कैरेट जूस जो हमने इसे मिलाया ना, आपकी स्किन को इतना ग्लोइंग बनाएगा ना कि आप खुद देखकर यकीन नहीं कर पाएंगे। अगर आप कुछ नहीं करते, गाजर का जूस निकाल के भी टोनर की तरह स्प्रे करते हैं ना अपने फेस पर, तभी आपको उसके ना बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। दो से तीन मिनट मसाज करने के बाद ना आप इस पैक को लगा करके रखिए कम से कम पाँच सात मिनट तक, उसके बाद वॉश कर लीजिए। दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो हमेशा की तरह एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में भी शेयर कीजिए ताकि आपके जरिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।